Hello friends, welcome to our YouTube channel Lakshay-TheAim. आज हम करेंगे haryanapolice के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का PracticeSet। अगर इसमें से हरियाणा जी के हटा दे तो ये PracticeSet सभी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है। बहुत मेहनत के बाद ये टेस्ट तैयार किया है। इस टेस्ट में जितने भी क्वेश्चन होंगे तो आप उनको तीन से चार गुना क्वेश्चन मानकर चलिए, इसलिए आप लोग इत्मीनान से बैठकर ध्यान से सुनते रहे। इस प्रैक्टिस को करने के बाद आप में कमाल का कॉन्फिडेंस उत्पन्न होगा, जो एग्जाम के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? डब्ल्यू एच ओ मुख्यालय को बोलते हैं हम हेडक्वार्टर। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो वो है जेनेवा, और जेनेवा पड़ता है स्विट्जरलैंड में। अब बात करते हैं डब्ल्यू एच ओ की स्थापना, तो वो हुई सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। सात अप्रैल को ही, इसलिए हम सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाते हैं, वर्ल्ड हेल्थ डे के रूप में मनाते हैं। डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना वायरस को महामारी घोषित किया था ग्यारह मार्च दो हज़ार बीस को। डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना वायरस को महामारी घोषित किया था। डब्ल्यू एच ओ के अध्यक्ष हैं director general doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus. और अगर पूछ ले कि भारत में कोरोना वायरस का कौन सा वेरिएंट पाया गया है, तो डेल्टा वेरिएंट पाया गया था भारत में। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय जीरो टॉलरेंस डे कब मनाया जाता है? तो यह छः फरवरी को मनाया जाता है। अब और जो ये है सात अप्रैल, इसको मनाते हैं हम वर्ल्ड हेल्थ डे, विश्व स्वास्थ्य दिवस, अभी बताया था। पाँच जून को हम मनाते हैं वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे, विश्व पर्यावरण दिवस। और उनतीस जून को मनाते हैं हम नेशनल स्टैटिकल डे, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। और यह पीसी महालनोबिस के जन्मदिन पर हम मनाते हैं। ये याद रखना है। विश्व की बात है तो विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को, विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को, और राष्ट्रीय, राष्ट्रीय का मतलब है हम सिर्फ भारत में मनाते हैं, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस है ये उनतीस जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा की औरतें सोने से बना हुआ गहना परली, ये गहने का नाम है परली, कहाँ पहनती है? तो उसका सही आंसर है वो है नाक, नाक में पहना जाता है परली को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एग्जामिनेशन का कूट एक सौ पच्चीस है तो हार्डवर्क का कूट क्या होगा? देखिए इस तरह के क्वेश्चन है ये रीजनिंग का। इस तरह के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए जितने भी इंग्लिश के अल्फ़ाबेट हैं छब्बीस के छब्बीस, उनको याद होना चाहिए कि कौन सा कौन से नंबर पर है। जैसे ए पहले नंबर पर है और जे दसवें नंबर पर है, इस तरह सारे के सारे याद होने चाहिए। तो इसमें क्या है, ई जो है वो पाँचवें नंबर पर है, एक्स चौबीसवें पे है, ए पहले नंबर पर है, एम तेरहवें नंबर पर है, आई नौवें नंबर पर है, एन चौदहवें नंबर पर है, और ए पहले नंबर पर है, टी बीसवें नंबर पर है, आई नौवें नंबर पर है, ओ पंद्रहवें नंबर पर है और एन चौदहवें नंबर पर है। और इन सभी नंबरों को ऐड कर दे तो हमें क्या मिलता है, वन ट्वेंटी फाइव मिलता है। सेम हार्डवर्क का प्रोसीजर होगा, जितने भी जहाँ पर हैं उनको हम ऐड कर देंगे और जो रिजल्ट आएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। जैसे एच जो है वो आठवें नंबर पर है, ए पहले नंबर पर है, आर अठारहवें नंबर पर है, डी चौथे नंबर पर है, डब्ल्यू तेईसवें नंबर पर है, ओ पंद्रहवें नंबर पर है और आर फिर से अठारहवें नंबर पर है, के ग्यारहवें नंबर है। अब इन सबको ऐड कर देंगे तो हमें नाइन्टी एट मिलेगा, तो इसलिए हमारा आंसर भी क्या है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, नाइन्टी एट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोरनी और टोपरा श्रेणियां डैश द्वारा अलग होती हैं, तो वो इसका सही आंसर है घग्गर नदी द्वारा। घग्गर नदी द्वारा मोरनी और टोपरी श्रेणियां अलग होती हैं। अब एक एक नदी की बात कर लेते हैं। यमुना नदी उत्तराखंड के पास यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है, यमुनानगर से हरियाणा में प्रवेश करती है और हसनपुर होते हुए उत्तर प्रदेश में प्रवेश कर जाती है। यह अम्बाला, करनाल, कुरुक्षेत्र, पानीपत, सोनीपत और फरीदाबाद से बहती हुई निकलती है। मारकंडा नदी, मारकंडा नदी का जो उद्गम स्थान है वो नाहन के पास शिवालिक की पहाड़ियों में है। यह नदी गंगा सिंधु नदी के जल विभाजन की छोटी नदी है, यानी गंगा और सिंधु के जो जल आपस में मिलता है उनसे एक नदी निकाली गई है जिसका नाम रखा गया है मारकंडा नदी, और यह सरस्वती नदी की सहायक नदी है। यह अम्बाला, कुरुक्षेत्र और शाहबाद से निकलती है, से बहती है। नदी सरस्वती या सारस्वत है। सरस्वती नदी का उद्गम स्थान हिमाचल प्रदेश के हिमाचल प्रदेश में है और यह बरसाती नदी है। पहले यह ऋग्वेद काल में यह बहुत ही पवित्र नदी और सबसे बड़ी नदी होती थी और यह बारहमासी नदी होती थी, लेकिन अब यह बरसाती नदी हो गई है और यह घग्गर में मिलकर राजस्थान में प्रवेश कर जाती है। लोर, भवानीपुर, पेवा, सिरसा आदि से बहती हुई निकलती है। अगला क्वेश्चन है, एशिया एवं अफ्रीका महाद्वीपों पर स्तनधारी जीवों के उत्पन्न वर्ग को कहते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी, प्राइमेट कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो यह अनुच्छेद है इकसठ, अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल, आर्टिकल इकसठ के अनुसार राष्ट्रपति पर महाभियोग इम्पीचमेंट को चलाया जा सकता है और महाभियोग की प्रक्रिया जो है जो संयुक्त राज्य अमेरिका से ली गई है, यूएसए से ली गई है। अब देखिए यह महाभियोग राष्ट्रपति पर कब लगता है? जब राष्ट्रपति संविधान का उल्लंघन करे तो संसद के दोनों सदनों में महाभियोग चलाया जा सकता है। अगला है आर्टिकल चवालीस। आर्टिकल चवालीस है।
यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी समान नागरिक संहिता, हर नागरिक के लिए एक समान कानून होना चाहिए, इसलिए इम्पोर्टेंट है ये। आर्टिकल है बत्तीस, आर्टिकल बत्तीस को हम बोलते हैं संवैधानिक उपचारों का अधिकार। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इसे संविधान की आत्मा और हृदय भी कहा है। यह मौलिक अधिकारों की रक्षा करने वाला भी माना जाता है। आर्टिकल सत्रह, अस्पृश्यता एवं छुआछूत का उन्मूलन आर्टिकल सत्रह के तहत होता है। अगला क्वेश्चन है, लाठी क्लब की स्थापना किसने की? तो ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल। इसका सही आंसर है वो है बाल गंगाधर तिलक ने की थी। ये तीनों नेता लाल बाल पाल के नाम से जाना जाता है और ये क्या है, गरम दल के नेता थे। गरम दल। बाल गंगाधर तिलक दक्कन एजुकेशन सोसाइटी एवं फर्गूसन कॉलेज की स्थापना में भी इन्हीं के प्रयास से हुई थी। जनता को जगाने के लिए बाल गंगाधर तिलक ने केसरी, जो कि मराठी में था, एक सप एक डेली पत्र, डेली अखबार शुरू किया था और मराठा जो कि इंग्लिश में था वो साप्ताहिक यानी सप्ताह में एक बार आता था, वो है अखबार शुरू किया था। इसके अतिरिक्त गणपति उत्सव और शिवजी उत्सव भी इन्होंने प्रारंभ किया था। अगला क्वेश्चन है, assume X and Y are matrices of order two into n and two into p respectively. If n equal to p then the order of the matrix seven x minus five y is. Options ये हैं p गुणा में दो, दो गुणा में n, n गुणा में तीन, p गुणा में n। ये है मैट्रिक्स का क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास से है। ये इसको सोल्व कैसे करते हैं, ये सोल्व करते हैं seven x minus five y. अब देखिए जो ऑर्डर है उसका मतलब होता है नंबर ऑफ रो और कॉलम। ये टू इंटू एन दिया गया है, इसका मतलब क्या है, इसमें दो रो होंगी और एन कॉलम होंगे। फिर क्या है माइनस फाइव वाई, और इसमें क्या है two into p, two into p का मतलब है इसमें दो तो रो होंगी और पी दो सॉरी पी कॉलम होंगी। जो सात और पाँच है ये दोनों कांस्टेंट हैं यानी स्केलर हैं, दोनों जितने भी मैट्रिक्स हैं सबके साथ एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई हो जाएंगी, जितने भी एलिमेंट मैट्रिक्स के अंदर होंगे। सेम पाँच हो जाएगा। अब ये सिंपल क्वेश्चन हो गया। जो हमारा ऑर्डर है यानी कि दो रो हैं और एन कॉलम हैं, और इसमें क्या है दो रो हैं और पी कॉलम है, और इन दोनों को माइनस करने के बाद क्या आएगा, ये आंसर, ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब देखिए कोई भी मैट्रिक्स ऐड तभी हो सकती है जब वो सेम ऑर्डर की हो, या सब्ट्रैक्ट भी तभी हो सकती है जब वो सेम ऑर्डर की हो। अब सेम ऑर्डर के लिए इसने बता दिया है एन इक्वल टू पी, ये सेम ऑर्डर हो गया, यानी कि इन दोनों को माइनस करने के बाद हमारा फाइनल आंसर क्या आएगा, फाइनल आंसर जो आएगा मैट्रिक्स फॉर्म में उसका ऑर्डर क्या होगा, तो जो उसका ऑर्डर होगा वो या तो टू इंटू एन ऑर्डर की होगी या टू इंटू पी ऑर्डर की होगी। ठीक है, एन और पी इक्वल दे रखे हैं, इसका मतलब ये हो गया जो हमारा आंसर होगा वो ऑप्शन बी सही होगा, टू इंटू एन ऑर्डर।
टू इंटू एन ऑर्डर का हमारा आंसर सही हो गया। अगर ऑप्शन में two into P order, two into P का होता तो भी हमारा आंसर सही होता, और तीसरा ऑप्शन इस तरह मिलता ए और बी दोनों, या फिर टू गुणा में एन नहीं है तो टू गुणा में पी मिलेगा, और टू गुणा में पी नहीं है तो टू गुणा में एन है ही। ये आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है, What does a formal resignation and renunciation of power means. Formal resignation का मतलब होता है औपचारिक इस्तीफा। अब ये जो होता है ये है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, इंग्लिश का क्वेश्चन है, इसको बोलते हैं एब्डिकेशन। एब्डिकेशन का अर्थ ही होता है फॉर्मल रेजिग्नेशन, औपचारिक रूप से इस्तीफा देना और या सत्ता का त्याग करना, ये होता है। सुपर न्यूमेरेसी का मतलब होता है फालतू, और सिलेक्शन का मतलब होता है तन्हाई, और ऑक्सिलरी का मतलब होता है सहायक, पूरक, अतिरिक्त, या फिर बोल दो एक्स्ट्रा, ये मतलब होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मारकंडा नदी द्वारा बनाए गए बाढ़ के मैदान को, मारकंडा नदी है और बाढ़ के मैदान को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन डी, बेट कहा जाता है। फिर नैली को क्या कहा जाता है? जो घग्गर नदी का बाढ़ का मैदान है उसको हम बोलते हैं नैली। बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार रिपीट होते हैं, इसलिए याद रखना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस खेतों में सबसे ज़्यादा पाई जाती है? ए मीथेन, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। इसका सही आंसर होगा इन ऑप्शंस के हिसाब से वो है नाइट्रोजन के ऑक्साइड, एन ओ टू या N O three, nitrogen dioxide या ट्राइऑक्साइड, ये हो गया। अगर ऑप्शन में कार्बन डाइऑक्साइड है तो सबसे ज़्यादा वही होगी, ये ओ टू इस तरह है और एन टू नाइट्रोजन और ये सी एच फोर है जो मीथेन का फॉर्मूला होता है। अगर ऑप्शन में कार्बन डाइऑक्साइड है तो सबसे ज़्यादा बेस्ट आंसर वही होगा कार्बन डाइऑक्साइड। अगर कोई स्पेसिफाई इस तरह से क्वेश्चन आ जाए कि धान के खेत में सबसे ज़्यादा कौन सी गैस होती है तो उसका आंसर होगा मीथेन गैस। धान के खेत की बात है, पैडी फील्ड, इंग्लिश में पैडी बोलते हैं धान के खेत को, पैडी फील्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला बैंक कौन सा था? General Bank of India, Bank of Baroda, Bank of Hindustan, State Bank of India. जिसका सही आंसर है वो है Bank of Hindustan, C option सही होगा। बैंक ऑफ हिंदुस्तान भारत का पहला बैंक था जो कि 1770 में बनाया गया था। और दूसरा बैंक की बात करें तो दूसरा बैंक का नाम था जनरल बैंक ऑफ इंडिया, ये सेकंड बैंक था, 1786 में बनाया गया था। एस बी आई क्या है? सबसे पुराना बैंक है और जो आज भी एग्जिस्ट करता है, आज भी अवेलेबल है, वो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना 1806 में हुई थी अन्य नाम से, 1955 में नाम रखा गया था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन पे आगे हैं, एक आदमी को प्लेन मिरर में अपनी पूरी हाइट देखनी है तो उसको आवश्यकता होगी जितनी उसकी हाइट है उतने मिरर की, जितनी उसकी हाइट है उसके आधे मिरर की, जितनी उसकी हाइट है उसके चौथाई मिरर की, जितनी उसकी हाइट है उसके दोगुने मिरर की। मिरर यानी कि शीशा। अगर एक आदमी को प्लेन यानी कि बिल्कुल जो सिंपल है, प्लेन मिरर है, प्लेन शीशे में अपनी हाइट देखनी है पूरी की पूरी, तो उसको कम से कम अपने हाइट के आधे शीशे की ज़रूरत होगी। जितनी हाइट है उसका आधा शीशा हो तो उसमें पूरी हाइट दिख जाएगी। इसका आंसर बी सही होगा, H by two, height by two. Next, दिए गए विकल्पों में से लुप्त पद ज्ञात कीजिए। तो देखिए ये है रीजनिंग का क्वेश्चन फिर से। अब अल्फ़ाबेटिकल है तो नंबर याद होने चाहिए। तो ये क्या है, बी का जो नंबर है वो टू है, ई का पाँच है और डी का चार है। उसी प्रकार एफ का है छः है और फिर है क्वेश्चन मार्क है, इसका हमें बताना है। एच का क्या होता है, आठ होता है, और जे का क्या है, दस है, और क्वेश्चन मार्क हमें हमें बताना है, और आई का होता है बारह। अब हमें इसमें क्या है, पैटर्न ढूंढना होता है। अब देखिए टू फोर फाइव यानी सिक्स एट, एट के बाद क्या आना चाहिए, नाइन, और नाइन किस पे होता है, आई पे, यानी आई की वैल्यू क्या होती है, आई नौवें नंबर पर होता है। पैटर्न हमें मिल गया है, पहले टू है, फिर उसका उसके दो से दो ज़्यादा है चार, और चार से फिर एक ज़्यादा है पाँच बीच में। फिर सेम ऐसे है छः है, छः का दो ज़्यादा है आठ, और आठ से फिर एक ज़्यादा हो गया नौ। सेम इसमें है दस, दस से दो ज़्यादा है बारह, और इसलिए बारह से एक ज़्यादा हो जाएगा तेरह, और तेरहवें नंबर पर कौन सा अल्फ़ाबेटिकल होता है, अल्फ़ाबेट होता है, वो होता है एम। तेरहवें नंबर पर होता है एम। इसलिए जो इसका आंसर होगा वो होगा आई कोमा एम, यानी ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Identify the grammatical wrong sentence and mark that option as answer. Scare, uh, scarcely I had reached the station when the train steamed out. He is not so bad as you say. He is both scholarly and cultured. No sooner did the tiger appear than he shot, shot it down. इनमें जो एरर है, एरर छाटना है, इंग्लिश का क्वेश्चन है, तो उसमें होगा ए एरर, ए में एरर है, क्योंकि जो सेंटेंस है वो स्केर्सली से शुरू हो रहा है, और स्केर्सली से शुरू होने वाले सेंटेंस में पहले क्या है, हेल्पिंग वर्ब आएगी और उसके बाद क्या है, सब्जेक्ट आएगा। तो इसलिए क्या है, हेड की आई की जगह हेड और हेड की जगह आई आना चाहिए था, ये एरर है इसमें। अब मैं बता देता हूँ, hardly, scarcely, no sooner, never से शुरू होने वाले जितने भी सेंटेंस होंगे उनमें हेल्पिंग वर्ब पहले आएगी और उसके बाद सब्जेक्ट आएगा। जैसे हेड आई, इसमें जैसे नो, नो सूनर है, इससे सेंटेंस शुरू हो रहा है, तो इसमें क्या है, हेल्पिंग वर्ब है जो डिड, वो पहले आ गई और द टाइगर क्या है, सब्जेक्ट, वो बाद में आया है, इसलिए ये सेंटेंस बिल्कुल सही है। फिर बता देता हूँ, scarcely, hardly, no sooner, never से शुरू होने वाले सेंटेंस, मेन क्या है, इनसे सेंटेंस शुरू होना चाहिए, तो उसमें क्या है, हेल्पिंग वर्ब पहले आएगी और सब्जेक्ट बाद में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एरर पे ही है। Every officer and every soldier has to be ready to sacrifice his her life for the country. Either Pratap or Pradeep has done this mischief. Each man and each woman have a vote, none of these. अब देखिए जो इसमें एरर है वो है ऑप्शन सी में है। ईच मैन, प्रत्येक आदमी और प्रत्येक औरत की बात हो रही है, हैज हैव की जगह हैज आना चाहिए था, हैज ए वोट। ये क्या है, ईच मैन, हर आदमी और हर औरत की बात बात हो रही है, तो इसलिए क्या है, ये सिंगुलर आना चाहिए, तो हैज आ गया यहाँ पर। अब ये दोनों हैं, आइदर के साथ हमेशा आता है और, नीदर के साथ और, जैसे आइदर और है, नीदर के साथ नोर आएगा, नॉट ओनली के साथ बट आल्सो आएगा। सेंटेंस इस तरह से भी आप एरर फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से हरियाणा के किस जिले में सबसे कम लिंग अनुपात सेक्स रेशियो है, यानी कि प्रति हज़ार आदमियों के पीछे कितनी औरतें हैं, कितनी महिलाएं हैं, वो होता है लिंग अनुपात। अब इनके मेवात, पानीपत, गुड़गांव, गुड़गांव का नाम गुरुग्राम रख दिया गया था, और फतेहाबाद। जिसका सही आंसर है वो है सी, गुड़गांव। जो गुड़गांव का लिंग अनुपात है वो सबसे कम है और वो है आठ सौ चौवन। और इसी के साथ साथ यह सोनीपत का भी है, सोनीपत और गुड़गांव का सेम लिंग अनुपात है आठ सौ चौवन। फिर उसके बाद है फतेहाबाद का, सॉरी जो सबसे ज़्यादा है वो है मेवात का, जो कि है नौ सौ छः। फिर है फतेहाबाद का नौ सौ तीन और पानीपत का और झज्जर का है आठ सौ इकसठ। झज्जर भी इसी के इसी कैटेगरी में है, पानीपत वाली कैटेगरी में है। अब लिटरेसी, साक्षरता की बात कर लेते हैं। सबसे ज़्यादा लिंग अनुपात, सबसे कम साक्षरता, यानी कि मेवात में जो साक्षरता है वो सबसे कम है, कितनी प्रतिशत है, सिक्सटी नाइन परसेंट। और सबसे ज़्यादा लिंग अनुपात है, सॉरी सबसे कम लिंग अनुपात है गुड़गांव में, और उसकी साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है। गुड़गांव में जो साक्षरता दर है वो है चौरासी प्रतिशत। उसके बाद है पलवल, सबसे जो पढ़ा लिखा जिला है, फिर फरीदाबाद, रेवाड़ी, इस तरह से है। और सबसे जो कम साक्षरता है वो है पहले तो मेवात, फिर फतेहाबाद, पलवल और सिरसा, इस तरह से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदर्श एमीटर, आइडियल एमीटर का मान होता है। एमीटर को करंट मापने के लिए यूज़ करते हैं हम, to measure the current is ammeter is used. जिसका आंसर होगा वो होगा बी जीरो। आदर्श एमीटर का जो का मान होता है वो जीरो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पश्चिमी तट पर टकराने वाले चक्रवात का क्या नाम रखा गया है? तो जो उसका नाम रखा गया था वो है Tauktae, T A U K T A, Tauktae रखा गया था। जो इसकी स्पीड थी, विंड स्पीड, वो 180 से लेकर 220 किलोमीटर प्रति घंटा थी। अब देखिए जो यास है, ये पूछ ली यास, ये भारत के पूर्वी तट से टकराया था, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल से टकराया था। और तौकते को किसने नाम दिया? ये दिया था भारत के पड़ोसी देश म्यांमार ने नाम दिया था, जो कि gecko, a high vocal lizard, बहुत बड़ी छिपकली होती है, इसका मतलब होता है। और यह <clears throat> यास आया था 26 मई को, यास 26 मई को आया था। इससे पहले जो साइक्लोन आया था, चक्रवात आया था, उसका नाम था निसर्ग, और निसर्ग को नाम दिया था बांग्लादेश ने। और जो नेक्स्ट हमारा चक्रवात होगा उसका नाम होगा गुलाब, अगले चक्रवात का नाम गुलाब। जो पश्चिमी तट पर अभी टकराया है उसका नाम है तौकते, जिसको नाम दिया था म्यांमार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिक बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? ऑप्शन है एल्यूमिनियम, गोल्ड, कॉपर, टंगस्टन। इसका सही आंसर है वो है टंगस्टन का बना होता है। इसका जो टेम्परेचर होता है वो उनतीस सौ डिग्री सेल्सियस से लेकर तीन हज़ार डिग्री सेल्सियस तक होता है, इसलिए इलेक्ट्रिक बल्ब के तंतु में टंगस्टन का प्रयोग किया जाता है। गैस पूछे तो आर्गन और आर्गन और नियोन, ये दो गैस इलेक्ट्रिक बल्ब में भरी जाती हैं। और फ्यूज़ पूछे तो जो पतली सी तार होती है उसको बोलते हैं फ्यूज़। फ्यूज़ बना होता है टिन और लेड का, टिन और सीसा, इनका बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के द्वारा भारत सरकार वित्तीय आपात लगा सकती है? ऑप्शन है अनुच्छेद 360, अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, अनुच्छेद 360 के तहत वित्तीय आपात लगाया जा सकता है। और यह प्रक्रिया यूएसए से ली गई है, वित्तीय आपात की यूएसए से। और ये क्वेश्चन आ जाए अब तक भारत में कितनी बार वित्तीय आपात लग चुका है, तो इसका आंसर होगा जीरो, एक बार भी नहीं। अब और जो आर्टिकल है उनकी बात कर लेते हैं। तीन सौ बावन आर्टिकल, ये होता है नेशनल इमरजेंसी, इसको बोलते हैं राष्ट्रीय आपात। यह लगता है भारी आक्रमण हो या सशस्त्र विद्रोह के कारण भारत की सुरक्षा को खतरा हो तो पूरे भारत में या फिर किसी भी हिस्से में तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपात लगाया जा सकता है। और तीन सौ छप्पन को, तीन सौ छप्पन संबंधित है राष्ट्रपति शासन से। जब भी जो राष्ट्र राज्य का गवर्नर है उसको लगता है कि भाई राज्य के जो संवैधानिक तंत्र है वो खतरे में है, तो राष्ट्रपति को कहकर तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन लग सकता है। और ये दोनों तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन ये जर्मनी के कॉन्स्टिट्यूशन संविधान से लिए गए हैं। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, संविधान के किसी भाग में संशोधन करना है तो वह आर्टिकल तीन सौ अड़सठ अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के द्वारा किया जा सकता है। अमेंडमेंट, अमेंडमेंट मतलब होता है संशोधन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉफ्टवेयर में कमांडो और ऑप्शनों की सूचियाँ होती हैं। कमांडो यानी कि C O double M A N D S computer में लगते हैं वे commands. Main bar, tool bar, main page, इनमें से कोई नहीं। जो इसका सही आंसर होगा वो है टूल बार। कमांडो और ऑप्शनों की सूचियाँ टूल बार में होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आदमी और एक औरत कमरे में बैठे हैं। आदमी की सास और महिला की सास आपस में क्रमशः माँ और इकलौती बेटी हैं। आदमी का संबंध उस औरत से किस प्रकार का है? अब ये है रीजनिंग का क्वेश्चन, ब्लड रिलेशन। अब देखिए जो ये पॉसिबल कब है, जब वो है उसका ससुर हो। अब समझा देता हूँ मैं। मान लीजिए रूम है, उसमें अब मैं अपने पे लेके चलता हूँ। मान लीजिए मेरे पापा और मेरी वाइफ एक रूम में बैठे हैं। अब इसने बताया आदमी की सास, आदमी की सास यानी मेरे पापा की सास क्या होगी, मेरी नानी। और महिला की सास यानी कि जो मेरी वाइफ है उसकी सास होगी, वो कौन होगी, वो होगी मेरी मम्मी। आपस में क्रमशः माँ बेटी हैं और ये माँ बेटी है ही, नानी, मेरी नानी और मेरी मम्मी आपस में क्या होंगी, माँ बेटी होंगी। इसलिए जो रूम में बैठे हैं वो आदमी होगा, वो उस औरत का ससुर होगा। इसका सही आंसर ये होगा। समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन है, अमरसेन चरित्र खंड काव्य किसने लिखा? बाल मुकुंद गुप्त, शाह मोहम्मद, रूपचंद पांडे, माणिक्य राज। जो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन डी, माणिक्य राज। माणिक्य राज ने लिखा था। अब बाल मुकुंद गुप्त, इनकी भी एक एक रचनाएं देख लेते हैं। बाल मुकुंद गुप्त ने लिखा अध खिला फूल। शाह मोहम्मद, शाह मोहम्मद ने लिखा अलकायदे अजीम। रूपचंद पांडे, इसने लिखा था रूपचंद शतक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस कुर्सियों का क्रय मूल्य अठारह कुर्सियों के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो प्रतिशत लाभ हानि ज्ञात कीजिए। तो देख इस तरह के क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, जो है दस कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य बराबर में अठारह कुर्सियों के विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस के बराबर है। तो इस तरह के क्वेश्चन में हम क्या है आपस में इंटरचेंज कर देंगे। जो कॉस्ट प्राइस की तरफ है, ये जो है अठारह है वो हो जाएगा कॉस्ट प्राइस हमारा, और जो सेलिंग प्राइस है वो कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। अब देखिए कोई भी क्रय मूल्य किसी भी चीज़ का अठारह था और उसको दस में बेच दिया तो कितने रुपए की हानि हुई, आठ रुपये की। और कितने रुपए से हुई, अठारह रुपये से। और टू फोर जा एट, टू नाइन जा एटीन, फोर बाई नाइन। जब हम इसको प्रतिशत में कन्वर्ट करेंगे तो सौ से, तो ये हो जाएगा चौवालीस सही चार बटा नौ।
क्या हानि होगी। अगर क्रय मूल्य ज़्यादा है और सेलिंग प्राइस यानी कि विक्रय मूल्य कम है तो हानि होगी, क्रय मूल्य कम है और विक्रय मूल्य ज़्यादा है तो लाभ होगा। और इसका जो आंसर हो जाएगा वो है ऑप्शन ए चौवालीस सही चार बटा नौ, इस तरह से लिखा हुआ है हानि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि में कुल विसर्ग और अनुस्वार सहित कितने स्वर माने गए हैं? तो इसका सही आंसर है वो है डी, तेरह स्वर माने गए हैं। अगर क्वेश्चन ये आ जाए हिंदी को राजभाषा कब बनाया गया, तो यह बनाया गया था चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को बनाया गया था। इसलिए चौदह सितंबर को हम हिंदी दिवस के रूप में भी मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if I were you I dash buy that coat. देखिए अगर मैं तेरी जगह होता तो मैं यह कोट खरीदता या नहीं खरीदता। अब जैसे इसमें वुड के साथ है would not, won't, can't, had, hadn't, इसका मतलब है would not, will not, can not, had not, not का है। अब इसका जो हिंदी मीनिंग हो गया, अगर मैं तेरी जगह होता तो मैं है यह कोट नहीं खरीदता। तो ये क्या है, मेनली क्या बात कर रहा है, कोरी कल्पना की बात कर रहा है। नॉर्मल सेंटेंस में आई के साथ अगर पास प्रेजेंट होगा तो एम आएगा, पास्ट होगा तो वाज आएगा। अब ये क्या है, अगर मैं तेरी जगह होता, जो चीज़ हो नहीं सकती उसके बारे में बात कर रहा है, तो इसको हम बोलते हैं कोरी कल्पना। तो इसके लिए आई के साथ वर आता है, और जब वर आएगा तो जो नेक्स्ट जो स्पेस है उसमें क्या आएगा, वर के साथ वुड आएगा, कुड आएगा, शुड आएगा, माइट आएगा और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। अगर नोट है ऑप्शन में तो नोट आ जाएगा। अब इसमें से सिर्फ वुड ऑप्शन में है, ना कुड है, ना शुड है, ना माइट है, तो इसलिए हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वुड नोट। अगर मैं तेरी जगह होता, I would not buy that coat, मैं यह कोट नहीं खरीद सकता था। कोरी कल्पना के लिए आई के साथ वर आता है। जैसे ये बोल दिया मैंने, काश मैं एक राजा था, if I were a king, इस तरह बोलूँगा ना कि आई वाज ए किंग, मैं राजा होता, जो कि पॉसिबल है ही नहीं, पॉसिबल है ही नहीं। तो इसलिए क्या है, क्योंकि लोकतंत्र भी है और पॉसिबल है नहीं, तो इसलिए मैंने क्या लगा दिया, वर लगा दिया। If I were a king, अगर मैं राजा होता तो मैं यह कर देता। नेक्स्ट है, अब यह है formation, if I were you, अगर आई के साथ वर है तो नेक्स्ट में क्या आएगा, वुड हो सकता है, कुड, शुड, माइट और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। जैसे पहले में बाय थी वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म थी। अगर इस तरह का क्वेश्चन है if I had been you, यानी वर हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आ गई, तो उसमें क्या होगा, वुड, कुड, शुड, माइट तो रहेंगे ही, उसके साथ हैव लग जाएगा और या वर्ब की थर्ड फॉर्म आ सकती है। वो ऑप्शन के हिसाब से जो भी सही होगा वो हम ठीक कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने पंच कार्ड का आरंभ किया? ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है। पावर्स, पास्कल, जैकवार्ड, इनमें से कोई नहीं। जो पंच कार्ड का आरंभ किया था वो किया था जैकवार्ड ने। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है? Magnetic, digital versatile disc, memory disc, यह सभी। जिसका आंसर होगा वो है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, ये होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी राशि पर चार वर्ष का साधारण ब्याज उस राशि का एक बटा पाँच है, वार्षिक ब्याज दर ज्ञात कीजिए। यानी कि दर बतानी है। हम सब जानते हैं जो साधारण ब्याज का फॉर्मूला होता है वो होता है मूलधन यानी कि प्रिंसिपल गुणा में दर गुणा में समय बटे में सौ, आर यानी कि दर, रेट। अब देखिए हमें क्या है मानना पड़ेगा, माना मूलधन मान लीजिए पाँच रुपये या सौ रुपये भी मान सकते हो, और जो ब्याज है उसका सिंपल इंटरेस्ट वो कितना है, उस राशि का एक बटा पाँच, यानी कि पाँच जो राशि थी उसका एक बटा पाँच, यानी कि सिंपल क्या हो गया, ब्याज कितना हो गया, एक हो गया। अब इसमें रख दो इस फॉर्मूले में, साधारण ब्याज कितना हो गया एक, ये रख दिया इस साइड। प्रिंसिपल कितना था, प्रिंसिपल पाँच मानना था, और रेट हमने निकालनी है, और टाइम कितना दे रखा है इसने, टाइम दे रखा है चार वर्ष, चार वर्ष, और नीचे क्या होता है सौ। अब सौ को इस तरफ लेके आओगे, एक से मल्टीप्लाई करोगे तो सौ इंटू में एक सौ हो जाएगा, और नीचे है ये पाँच इंटू में चार, पाँच चौक बीस नीचे आ जाएगा, और इस तरफ क्या बच जाएगा, रेट बच जाएगा, और बीस एकम बीस और बीस पंजे सौ, तो इसका आंसर हो जाएगा रेट कितनी आ गई पाँच प्रतिशत, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत प्रांतों में द्वैध शासन का अंत कर दिया गया था? उन्नीस सौ नौ भारत परिषद अधिनियम, उन्नीस सौ उन्नीस भारत शासन अधिनियम, उन्नीस सौ पैंतीस का भारत शासन अधिनियम, उन्नीस सौ सैंतालीस का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम। तो इसका सही आंसर है वो है उन्नीस सौ पैंतीस में द्वैध शासन का अंत कर दिया गया था। देखिए उन्नीस सौ पैंतीस में क्या क्या हुआ था, जो परिसंघ सूची, प्रांत सूची, समवर्ती सूची, इनका निर्माण भी उन्नीस सौ पैंतीस के भारत शासन अधिनियम के तहत हुआ था। और जो बाकी हैं उन्नीस सौ नौ को हम बोलते हैं मार्ले मिंटो सुधार, इसके लिए मुसलमानों के लिए अलग चुनाव प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई थी, पृथक चुनाव प्रतिनिधित्व कर दिया गया था। उन्नीस सौ उन्नीस को बोलते हैं हम मांटगे चेम्सफोर्ड सुधार। केंद्र में अगर इस तरह आ जाए द्वैध शासन का आरंभ कब हुआ था, वो उन्नीस सौ उन्नीस भारत शासन अधिनियम के तहत हुआ था। इसमें केंद्र में दो सदन कर दिए गए थे, पहला राज्य परिषद और दूसरा केंद्रीय विधानसभा। महिलाओं को वोट देने का भी अधिकार पहली बार उन्नीस सौ उन्नीस भारत शासन अधिनियम से मिला था, इसलिए ये इम्पोर्टेंट है। और उन्नीस सौ पैंतीस में भारत शासन अधिनियम द्वैध शासन का अंत कर दिया गया था, ये आंसर तो है ही। उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या क्या हुआ था, ब्रिटिश संसद में चार जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को एक प्रस्ताव पेश किया गया था जो कि अठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकार हो गया, और इस तरह से पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत और पाकिस्तान दो अलग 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 देश के रूप में भारत शासन अधिनियम लागू हो गया, स्वतंत्रता अधिनियम। Next, India state of forest report 2019 के अनुसार हरियाणा में कुल वनावरण कितना है? ऑप्शन है पंद्रह सौ पैंसठ, पंद्रह सौ अठासी वर्ग किलोमीटर, चौदह सौ पंद्रह, सोलह सौ दो वर्ग किलोमीटर। जो इसका आंसर है वो है 2019 रिपोर्ट के अनुसार हरियाणा में सोलह सौ दो पॉइंट चार चार वर्ग किलोमीटर इनका वृक्ष सॉरी वनावरण है। और ये कुल क्षेत्रफल की बात करें तो ये कुल क्षेत्रफल का तीन पॉइंट बासठ प्रतिशत है। 2017 में यह पंद्रह सौ अठासी वर्ग किलोमीटर था 2017 में। अब यह कितना बढ़ गया? चौदह पॉइंट चवालीस चवालीस बढ़ गया, किलोमीटर स्क्वायर बढ़ गया है। अगर प्रतिशत में पूछे 2017 के हिसाब से 2019 में हरियाणा में कितना प्रतिशत वनावरण बढ़ गया है तो वो लगभग एक प्रतिशत, जीरो पॉइंट नौ, लगभग एक प्रतिशत बढ़ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाटा कोश एक विशेष फाइल है जिसमें होते हैं सभी फाइलों में सभी फील्ड की चौड़ाई, सभी फाइलों में फील्ड्स के नाम, सभी फाइलों में सभी फील्ड्स के डाटा टाइप, उपरोक्त सभी। इसका आंसर है वो होगा सभी फाइलों में सभी फील्ड्स की चौड़ाई, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India state of forest report 2019 के अनुसार राज्य राज्य में वृक्ष आच्छादित क्षेत्र कितना है, यानी वृक्षावरण कितना है। पहले में वनावरण था, ऑप्शन वही है पंद्रह सौ पैंसठ, पंद्रह सौ अठासी, चौदह सौ पंद्रह और सोलह सौ दो। जो इसका आंसर है वो है ऑप्शन ए पंद्रह सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर। दो हज़ार सत्रह में यह चौदह सौ पंद्रह था। अब 2017 के हिसाब से 2019 में यह डेढ़ सौ वर्ग किलोमीटर बढ़ गया है, किलोमीटर स्क्वायर बढ़ गया है। और देखो जो वृक्षावरण है कुल क्षेत्रफल का, हरियाणा के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तीन पॉइंट बावन प्रतिशत या तीन पॉइंट तिरपन प्रतिशत है, ठीक है। और यह कितना प्रतिशत बढ़ गया है 2017 के हिसाब से वनावरण? पहले 1415 था, ये पंद्रह सौ पैंसठ हो गया, लगभग लगभग दस प्रतिशत बढ़ गया है वृक्षावरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर देखो टोटल वृक्षावरण की बात करें, वृक्षावरण और वनावरण की मिला दें तो वो होगा इकतीस सौ सड़सठ पॉइंट चवालीस किलोमीटर स्क्वायर, ये भी याद रखना है। और प्रतिशत की बात करें तो दोनों को प्रतिशत को ऐड कर दो, थ्री पॉइंट फाइव थ्री और थ्री पॉइंट सिक्स टू, तो प्रतिशत हो जाएगा हमारा सात पॉइंट एक पाँच या सात पॉइंट एक चार प्रतिशत कुल क्षेत्रफल का। अगर क्वेश्चन इस तरह से आए भाई हरियाणा में, हरियाणा में कुल वृक्षावरण और वनावरण कितने प्रतिशत पर है, तो वो है सात पॉइंट पंद्रह प्रतिशत पर। और अगर किलोमीटर स्क्वायर के हिसाब से बात करें तो वो होगा तीन हज़ार एक सौ सड़सठ पॉइंट चार चार किलोमीटर स्क्वायर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2017 में भारत के राष्ट्रपति द्वारा कौन से वित्त आयोग का गठन किया गया? इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन किया गया। और पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं एन के सिंह।
एन के सिंह। वित्त आयोग क्या है? एक संवैधानिक निकाय है जो केंद्र और राज्य सरकारों के बीच संवैधानिक व्यवस्था और वर्तमान आवश्यकताओं को अनुरूप आय, जो भी आय मिलती है, यानी कि जो भी टैक्स मिलता है, वो डिसाइड करता है कि भाई सेंटर को कितना रहेगा या फिर स्टेट को कितना जाएगा। इसके अकॉर्डिंग जो स्टेट को टैक्स प्रतिशत है वो है इकतालीस प्रतिशत और जो केंद्र के पास टैक्स प्रतिशत रहेगा वो है फिफ्टी नाइन परसेंट। और इसका जो उल्लेख है वो है आर्टिकल 280 में, अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग का उल्लेख है। और आर्टिकल 280 के तहत ही राष्ट्रपति प्रत्येक पाँच वर्ष में एक वित्त आयोग का गठन करता है और ये 2017 में पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि 2021-22 से लेकर 2025-26 तक चलेगा, पाँच साल के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइंड द सिनोनियम यूबिक्यूटस। इसके जो ऑप्शन है वो है ओमनीसेंट, ओमनीपोटेंट, ओमनीप्रेजेंट, ओमनीवोर। तो इसका जो सही है यूबिक्यूटस का मतलब होता है ओमनी, ओमनी प्रेजेंट। ओमनी प्रेजेंट इसका सिनोनियम हो जाएगा। ओमनी प्रेजेंट वैसे होता है वन हु इज़ एवरीवेयर, जो हर जगह पे रहता है। और ओमनीसेंट का मतलब होता है हु नोज एवरीथिंग, जो कि सब कुछ जानता हो, जिसको सब प्रकार की नॉलेज हो। ओमनीपोटेंट का मतलब होता है कि वह बहुत पावरफुल है, one who is all powerful. और ओमनीवोर का मतलब होता है वह कुछ भी खा सकता है, ईट एवरीथिंग, कुछ भी खाने वाला ओमनीवोर। और यूबिक्यूटस ओमनी प्रेजेंट, जो हर जगह सर्वव्यापी हो, हर जगह मौजूद हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीन किस वाद्य यंत्र के अंतर्गत आता है? सुशीर वाद्य, धनवाद्य, वितत वाद्य। इसका सही आंसर है वो है ए, सुशीर वाद्य के अंतर्गत आता है। अब धनवाद्य के अंतर अंतर्गत कौन कौन से आते हैं? वो होते हैं जास, मंजीरा, ये दो वाद्य यंत्र धनवाद्य के अंतर आते हैं। और वितत के अंतर्गत आते हैं डफली, ताशा, ये दो हैं वितत वाद्य के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेसोपोटामिया के द्वारा प्रयोग करने वाली प्रारंभिक भाषा कौन सी थी? लेटिन, सुमेरियन, ब्राह्मी, ग्रीक। इसका जो सही आंसर है वो है सुमेरियन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई श्रृंखला में गलत पद ज्ञात कीजिए। आठ, तेरह, इक्कीस, बत्तीस, उनतालीस, तिरसठ, तिरासी, इनमें से गलत पद कौन सा है? देखिए रीजनिंग के क्वेश्चन जब हम शुरू करते हैं तो हमें क्या है, पैटर्न ढूंढना होता है। देखिए आठ और तेरह के बीच में कितना गैप है?
पाँच का, तेरह और इक्कीस के बीच में आठ का, इक्कीस और बत्तीस के बीच में ग्यारह का, यानी कि देखो पाँच उसके बाद तीन का गैप आ गया, आठ के बाद तीन का गैप आ गया, और बत्तीस के बाद सैंतालीस में कितने का गैप है, पंद्रह का। अब देखो पाँच में कितने ऐड हुए, तीन, और आठ में कितने ऐड हुए, ग्यारह या तीन, और ग्यारह में तीन ऐड होते तो कितना आता, चौदह, यानी कि यहाँ पर फोर्टी सेवन की जगह पे क्या आना था, फोर्टी सिक्स आना था, यानी कि ये पद यहीं पे गलत हो गया है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, फोर्टी सेवन। फिर फोर्टी सेवन के बाद देखिए अगर यहाँ पर फोर्टी सिक्स होता तो और तिरसठ है, नेक्स्ट कितना होता, इन दोनों के बीच का गैप होता सत्रह, और इन दोनों के बीच का गैप कितना होता, बीस। इसमें भी तीन ज़्यादा है, सत्रह, सत्रह में तीन ऐड करेंगे बीस, और यहाँ पर चौदह होता तो तीन, लेकिन यहाँ पर कितना आया था, पंद्रह, इसलिए ये जो पद है सैंतालीस वो गलत हो गया, सैंतालीस की जगह फोर्टी सिक्स होता तो सही होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेट ए पी ए तीन गुणा में पाँच मैट्रिक्स, तो मैट्रिक्स एक में प्रत्येक कॉलम में होंगे कितने एलिमेंट होंगे, पाँच एलिमेंट, तीन एलिमेंट, पंद्रह एलिमेंट और आठ एलिमेंट। देखिए जो इसका आंसर होगा वो होगा तीन एलिमेंट। अभी देखिए इसको सॉल्व करते हैं किस तरह होंगे, अभी देखते हैं। देखो जो भी मैट्रिक्स है हम हमेशा इस फॉर्म में रखते हैं मैट्रिक्स को, और एम इंटू एन ये होता है मैट्रिक्स का ऑर्डर। एम से मतलब होता है नंबर ऑफ रो और एन से मतलब होता है नंबर ऑफ कॉलम। रो होती हैं जो लेटी हुई होती हैं ऐसे हॉरिजॉन्टल, सॉरी जो लेटी हुई होती हैं और हॉरिजॉन्टल, और जो कॉलम होती हैं वो होती हैं वर्टिकल, इस तरह जो खड़ी हुई होती हैं। अब जितने भी अगर ये पूछ ले कि भाई एक मैट्रिक्स दी गई है उसमें टोटल एलिमेंट कितने होंगे, तो हम रो और कॉलम को मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे इस केस में तीन गुना में पाँच की मैट्रिक्स दी गई है तो कितने होंगे, तीन गुना में पाँच, पंद्रह टोटल एलिमेंट होंगे। अब ये देखो पंद्रह कैसे होंगे, और उसमें बता दिया कि तीन गुना में पाँच जो आगे होगा वो होगा रो और जो पीछे होगा वो होगा कॉलम। अब देखिए इसमें पंद्रह एलिमेंट होंगे, एक दो तीन, ये होगी row R one R two R three, और इसमें कॉलम कितने होंगे, पाँच, एक कॉलम, दो तीन चार पाँच कॉलम। अब नाम दे दिए, कुछ भी लिख लीजिए, सात आठ नौ दस। अब देखिए कितने एलिमेंट हो गए, पाँच ये हैं, पाँच ये हैं, पाँच ये हैं, टोटल हो गए पंद्रह एलिमेंट। अब इसने पूछा है कि हर कॉलम में कितने एलिमेंट होंगे, तो जो हर कॉलम में एलिमेंट होंगे वो है ये हो गए पाँच कॉलम, और इस कॉलम में कितने एलिमेंट हैं, तीन, इसमें भी कितने हैं, तीन, इसलिए हमारा आंसर क्या हो गया था, हमारा आंसर हो गया था बी, तीन एलिमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है, एक दिसंबर, तेईस दिसंबर, बाईस दिसंबर, दो दिसंबर। इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, दो दिसंबर को मनाया जाता है।
दो दिसंबर को world computer literacy day, computer साक्षरता दिवस मनाते हैं। और एक दिसंबर को वर्ल्ड एड्स दिवस, एड्स दिवस मनाया जाता है। तेईस दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस, किसान दिवस। और बाईस दिसंबर को मनाते हैं हम नेशनल यानी कि राष्ट्रीय मैथमेटिकल डे, मैथमेटिक्स डे बाईस दिसंबर को मनाते हैं। और राष्ट्रीय मतलब होता है हम भारत में मना रहे हैं, और इंटरनेशनल मतलब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाते हैं। अब ये दोनों हैं वो राष्ट्रीय स्तर पर हैं, और ये क्या है वर्ल्ड एड्स डे, ये पूरे विश्व भर में मनाते हैं। और दो दिसंबर को कंप्यूटर साक्षरता दिवस हम विश्व भर में मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में किस किस स्थान से प्राप्त एक ईंट पर सारे गामा पा धानी अक्षर अंकित हैं? अग्रोहा, शुद्ध सुहा सुहसावा, गुडियानी। जिसका आंसर है वो है ए, अग्रोहा से एक ईंट पर सारे गामा पा धानी अक्षर अंकित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं? ऑप्शन है थायराइड ग्रंथि, यकृत ग्रंथि, पिट्यूटरी और पिनेल ग्रंथि। जिसका सही आंसर होगा वो है पिट्यूटरी ग्रंथि। यह खोपड़ी के नज़दीक होती है, ब्रेन के नज़दीक, और यह सबसे छोटी और मास्टर ग्रंथि बोलते हैं। जो इसकी शेप होती है वो मटर के दाने की तरह होती है, और जो इसका वजन होता है वो तीस मिलीग्राम होता है। और लीवर यानी कि यकृत ग्रंथि, लीवर ग्लैंड बोलते हैं, यह सबसे बड़ी बाह्य ग्रंथि होती है, एक्जो बाह्य ग्रंथि सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत ग्रंथि। थायराइड ये गर्दन में पाई जाती है। अगर देखो ये पूछ ले कि सबसे बड़ा ऑर्गन कौन सा है तो होगा स्किन, और ये पूछ ले सबसे बड़ा इंटरनल ऑर्गन कौन सा है तो वो होगा लीवर यानी कि यकृत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को आमतौर पर किस प्रकार जानते हैं? Single user operating system, single user application program, multi user application program, multi user operating system. इसका सही आंसर है वो होगा option D, multi user multi user operating system. ये एक बार में एक से ज़्यादा काम कर सकता है और इसको मल्टीटास्किंग बोल मल्टीटास्किंग बोलते हैं, और एक बार में एक से ज़्यादा यूज़र उस पर काम कर सकते हैं, इसलिए क्या गया multi user operating system. Next है, इनमें से कौन सा विटामिन के का वैज्ञानिक नाम है? तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन बी फाइलोक्विनोन। ये विटामिन के का साइंटिफिक नेम है, और ये टोकोफेरल विटामिन ई का साइंटिफिक नेम है। एस्कॉर्बिक एसिड ये विटामिन सी का साइंटिफिक नेम है। साइनोकोबालामिन ये विटामिन बी ट्वेल्व बी बारह का साइंटिफिक नेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती? साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ को हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा कहते हैं। यह भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है और इनमें से झारखंड, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा इनमें से नहीं गुजरती, ये पूछा गया है, तो वो ऑप्शन हो जाएगा सी मणिपुर, मणिपुर से नहीं गुजरती। वे आठ राज्य कौन से कौन से हैं जिनसे कर्क रेखा होकर गुजरती है? पहला है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। इन आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है और ये लगभग भारत के बीच से बीच से होकर गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाकी डाब खाना कहानी के लेखक कौन है? Doctor Nanak Chand Sharma, professor Hari Singh, doctor Sameem Sharma, doctor Ratan Chandra Sharma. तो जो इसका सही आंसर है वो है option A doctor Nanak Chand Sharma. अब इनकी भी एक एक रचना देख लेते हैं। हरि सिंह ने लिखी हरियाणवी गीतांजलि, इंपॉर्टेंट है Haryanvi Gitanjali professor Hari Singh. Doctor Sameem Sharma ये हास्य रचनाकार हैं और रतन चंद रतन चंद्र शर्मा ये महाकाव्यकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if P then the value of P into में पी इसकी पावर टू है, ये three P plus three is, अगर पी का मान निन्यानवे है तो P multiply P square three P plus three का मान क्या होगा? तो देखिए इसको सोल्व करते हैं, ये हो जाएगा P P square plus three P plus three. जब ये पी अंदर जाएगा तो कितना हो जाएगा P cube plus three P square और थ्री पी। अगर मैं इसमें एक ऐड कर दूं और एक माइनस कर दूं कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब देखो ये इतना इतना एक फॉर्मूला बन गया है, किसका फॉर्मूला बन गया है? ये फॉर्मूला बन गया है पी प्लस वन के होल क्यूब का और माइनस ये वन है ही। अब देखो पी प्लस वन यानी ए प्लस बी के होल क्यूब का फॉर्मूला होता है A cube plus B cube plus three A B into में ए प्लस बी। जब इसको सोल्व करोगे तो यही आ जाएगा, ठीक है। अब देखो पी की वैल्यू कितनी दी गई थी, नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन में वन वन ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा हंड्रेड, हंड्रेड की पावर थ्री और माइनस वन, हंड्रेड की पावर थ्री का मतलब होता है एक दो तीन चार पाँच छः माइनस एक, और जो इसका आंसर हो जाएगा वो एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स टाइम नाइन हो जाएगा, सिक्स टाइम नाइन आंसर हो जाएगा। अब देखिए इसका जो आंसर हो गया वो है option D, six time nine. Next question है, पावर पॉइंट के प्रस्तुतिकरण में प्रतिरूप डुप्लीकेट स्लाइड को जोड़ने के लिए कौन सी कीज का को मिलाकर प्रयोग करते हैं? Control plus X, control plus N, control plus D, control plus Z. इसका जो सही आंसर होगा वो है कंट्रोल प्लस डी, ये आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नाटक राजा हर्षवर्धन ने लिखा? ऑप्शन है नागंदा, हर्षचरित, राजतरंगिणी, ये सभी। जो इसका आंसर होगा वो है नागंदा। हर्षवर्धन ने तीन नाटक लिखे थे, एक का नाम था नागंदा, दूसरा था प्रियदर्शिका और तीसरा था रत्नावली, जो कि राजा हर्षवर्धन ने लिखे। और हर्षचरित को लिखा था बाणभट्ट ने, और ये लिखा था राजतरंगिणी लिखा था कल्हण ने, कल्हण। आज के लिए इतना ही। ये 51 क्वेश्चन है इस प्रैक्टिस टेस्ट में। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।